गाइस, टॉर्ट में सीधा सीधा रूल है कि अगर आपने टॉर्ट कमिट किया है तो आपको नुकसान तो भरना पड़ेगा जो सामने वाले का हुआ है, लेकिन किस लेवल तक भरना पड़ेगा, किस एक्सटेंट तक भरना पड़ेगा, नहीं समझ आ रहा। इसको ऐसे समझो कि एक सिचुएशन है, सिचुएशन वन, एक आदमी रोड पे खड़ा है, आप हवा में गाड़ी एकदम चला के लाके ठक ठोक देते हो उसको, उसकी टांग टूट जाती है। वो damages मांगता है दस हज़ार रुपये प्लस ट्रीटमेंट कॉस्ट, कोर्ट दे देता है क्योंकि वैलिड है। आप कार चला रहे हो, आप एक्सपेक्ट कर सकते हो कि आपने अगर नेग्लिजेंटली या रैशली कार चलाई है और आपने किसी को ठोक दिया तो उसकी टांग टूट सकती है, मर भी सकता है, तो रीजनेबल है। लेकिन सिचुएशन टू देखो, सिचुएशन टू में एक बिल्डिंग है, उस बिल्डिंग के पास एक आदमी खड़ा है, उस आदमी के बैग में बॉम्ब है, ठीक है, टेररिस्ट बॉम्ब, खतरनाक वाला आर डी एक्स बॉम्ब। आप आते हो अपनी गाड़ी लेके नेग्लिजेंटली ठोक देते हो, वो बिल्डिंग पे गिरता है, बिल्डिंग और वो दोनों फट जाते हैं, मर जाते हैं, और बिल्डिंग में बहुत सारे लोग भी मर जाते हैं, बिल्डिंग भी पूरी उड़ जाती है, क्योंकि उसकी बैग में एक बॉम्ब था बहुत ख़तरनाक, जो कि नॉर्मली किसी के होता नहीं है, लेकिन उसके बैग में था, आपने उसको ठोका कार से। तो अब आप पे क्लेम किया जा रहा है damages कितना, आप पे क्लेम किया जा रहा है कि एक तो पूरी कॉस्ट दो उस बिल्डिंग की, और जो बिल्डिंग में जितनी भी फैमिलीज और लोग मरे हैं उन सबके रिश्तेदारों को आप damages दो। तो इस केस में आप damages दोगे क्या? आप बिल्कुल ही नहीं देने वाले हो, क्योंकि आपको थोड़े ना सपना आ रहा है कि भाई कोई टेररिस्ट बॉम्ब लेके घूम रहा है रोड पे और आप कार एक्सीडेंट से पूरी बिल्डिंग गिरा सकते हो और बहुत दस पंद्रह बीस पचास लोगों को मार सकते हो एक कार एक्सीडेंट से, कार नेग्लिजेंटली चला के। नहीं, नहीं सोच सकते आप, क्योंकि पॉसिबिलिटी बहुत ही इसकी रेयर है। ये तो हो गया यहाँ पे, लेकिन ऐसा होना नहीं चाहिए था, ठीक है। तो ये सिचुएशन वन सिचुएशन टू समझे। तो यही कॉन्सेप्ट है remoteness of damages का, कि अगर आप फोर्स ही कर सकते हो, कोई रीजनेबल सी चीज़ है, आपकी एक्ट से कुछ कॉन्सिक्वेंस हो सकता है, एक आम आदमी के हिसाब से वो कॉन्सिक्वेंस पॉसिबल है, तो उस कॉन्सिक्वेंस के पैसे मिलेंगे, तो उस कॉन्सिक्वेंस की लाइबिलिटी होगी। लेकिन कोई ऐसा हवा का कॉन्सिक्वेंस, जैसे सिचुएशन टू में बिल्डिंग विल्डिंग उड़ गई तो कोई पैसे वैसे नहीं मिलेंगे, then the offence and the damages are not related, they are too remote. समझ गए? अब टू रिमोट क्या होता है? टू रिमोट मतलब इम्प्रॉबेबल है, नहीं हो सकता, तो कहाँ पे लाइन ड्रॉ करेंगे? तो ये तो वही हमेशा की तरह केस लॉ से देखेंगे। स्कॉट वर्सेस शेपर्ड का केस लॉ था, भीड़ खड़ी थी बहुत सारी, और उस भीड़ में एक आदमी ने एक पटाखा जला के डाल दिया। अब उसने पटाखा जला के डाला तो वो पटाखा भीड़ में पहले एक बंदे पे गिरा, फिर दूसरे बंदे पे गिरा, फिर दूसरे बंदे ने तीसरे पे फेंका, और फिर जिस लास्ट बंदे पे गिरा उसकी आंख फूट गई उस पटाखे की वजह से, मतलब उसकी आंख में इंजरी हो गई, तो उसने damages क्लेम करे। तो इधर जो अपना शेपर्ड है ना, मतलब जो अपना डिफेंडेंट जिसने पटाखा फेंका था, वो बंदे पे केस हुआ तो उसने बोला कि देखो मैंने पटाखा फेंका था, लेकिन फिर एक बंदे ने उसको फेंका, फिर दूसरे बंदे ने उसको फेंका, फिर तीसरे ने ऐसे फेंक फेंक के अल्टीमेटली किसी की आंख फूटी। तो ये मैं सब रीजनेबली फोर्स ही थोड़ा कर सकता था कि वो ऐसे ऐसे फेंक के और उसकी आंख के ऊपर ही जाके लग जाएगा। तो बेसिकली मेरी गलती नहीं है, जो ऑफेंस है वो काफ़ी मतलब damages जो मांगे जा रहे हैं ऑफेंस से काफ़ी रिमोट है, मतलब मेरे एक्ट से काफ़ी रिमोट है। तो कोर्ट ने बोला कि देखो आपने जब ये पटाखा यहाँ से यहाँ फेंका तो आप ऑब्वियसली एंटिसिपेट नहीं कर सकते कि वो यहाँ से यहाँ जाएगा और फिर वो यहाँ से यहाँ जाएगा और फिर अल्टीमेटली इसकी आंख फूटेगी। लेकिन आप ये तो एंटिसिपेट कर सकते थे कि जब आपने फेंका तो पहली बार में यहाँ पे इसकी आंख फूट सकती थी या इसकी आंख फूट सकती थी, या पहले जिस इंसान पे गिरेगा उसको इंजरी हो सकती थी। आपको ये एंटिसिपेट करना ज़रूरी थोड़ी ना है कि किसको इंजरी होएगी और कैसे होएगी। आपकी एक्ट से किसी भी इस भीड़ में बंदे को आराम से इंजरी हो सकती थी, टोटली पॉसिबल था। भीड़ में पटाखा फेंकोगे किसी को भी इंजरी हो सकती है, रीजनेबल बात है। तो वो वाली आपकी फुलफिल हो रही है बात। यहाँ पे इसकी आंख फूटी आपके पटाखे से फूटी है। आपने जब पटाखा जो एक्ट करा पटाखा फेंकने का, तब उससे रीजनेबल था किसी की आंख फूट सकती है, तो ये रीजनेबल है, टू रिमोट नहीं है। तो यहाँ पे remoteness of damages के हिसाब से इनको लाइबिलिटी से नहीं हटाया गया, बताया गया कि damages जो मांगे हैं वो एकदम वैलिड damages हैं। व्हाट इज टू रिमोट समझने के लिए सेकंड केस है haynes vs harwood. इसमें मिस्टर हारवुड के जो घोड़े थे वो मिस्टर हारवुड के सर्वेंट ने मार्केट में अनअटेंडेड छोड़ दिए थे, मतलब ध्यान नहीं कोई दे रहा था और घोड़े बस खड़े थे और खुले थे। तो फिर एक बच्चा आया और बच्चे ने वहाँ पे पत्थर फेंका घोड़े पे और घोड़ा एकदम भग लिया, क्योंकि वो मतलब थोड़ा डर गया है जो भी, घोड़ा मतलब आउट ऑफ कंट्रोल हो गया और वो भागने लगा एक औरत और बच्चों की तरफ रोड पे दूसरी तरफ जो खड़ी थी। तो एक जो पुलिसमैन था वो उस घोड़े को रोकने के चक्कर में इंजर हो गया। ठीक है, ये रेस्क्यू केसेस में भी अपन ने पढ़ा था haynes vs harwood में, अगर याद हो तो। तो वो पुलिसमैन रेस्क्यू करने के चक्कर में इंजर हो गया वहाँ पे। तो अब क्वेश्चन ये रेज हुआ कि वो सर्वेंट की गलती है क्या? तो अगर सर्वेंट की गलती है तो मास्टर की भी गलती है क्या? वाइकेरियसली लायबल होता है ना मास्टर, तो सर्वेंट की गलती है कि नहीं है? तो यहाँ पे डिफेंस ये बोला गया कि नोवस एक्टस इंटरवेनियंस हुआ है, मतलब नया एक्ट ने इंटरवीन किया है और उसकी वजह से मतलब ये जो सिचुएशन हुई है, जो damages हुआ है वो उस नए एक्ट की वजह से हुआ है। वो नया एक्ट क्या था? वो नया एक्ट था एक छोटे बच्चे का घोड़े के साथ छेड़ना। तो डिफेंस ये लिया गया कि जो बच्चे का छेड़ना था ना घोड़े को, बच्चे ने जो मिसचिफ करी थी घोड़े के साथ, वो मेन कॉज था जो इस पुलिसमैन को इंजरी हुई घोड़े को रोकने के चक्कर में, वो उसका मेन कॉज था, अप्रॉक्सीमेट कॉज था। लेकिन जो डिफेंडेंट के सर्वेंट की जो नेग्लिजेंस थी ना घोड़ों को छोड़ने की वहाँ पे, वो रिमोट कॉज था। एक कोई घोड़ों को छोड़ के जा रहा है मार्केट में तो वो ऐसे वो थोड़ी ना कर सकता है अज्यूम कि यहाँ पे कोई बच्चे इसके साथ छेड़छाड़ करेंगे फिर ये भाग जाएगा और एक पुलिस वाला इंजर हो जाएगा। तो ये डिफेंस दिया गया, लेकिन कोर्ट ने ये डिफेंस माना नहीं। कोर्ट ने बोला कि देखो बहुत ही रीजनेबल सी बात है और बहुत ही मतलब एंटिसिपेटरी बात है कि आप मार्केट में घोड़ों को अनअटेंडेड छोड़ोगे तो कोई छोटा बच्चा छेड़छाड़ या कोई आदमी भी छेड़छाड़ कर सकता है। तो वहाँ पे ये कोई लॉजिक नहीं है कि घोड़े बच्चे की छेड़छाड़ की वजह से भागे तो बच्चे की गलती होगी। बच्चे की भी गलती हो सकती है, लेकिन उस सर्वेंट की गलती भी होगी जिसने उनको वहाँ पे अनअटेंडेड छोड़ा। तो यहाँ पे जो चिल्ड्रन की मिसचिफ है, ये कोई ऐसी बात नहीं है जो आप सोच ही नहीं सकते, एंटिसिपेट कर ही नहीं सकते। जो चिल्ड्रन की मिसचिफ है वो काफ़ी एंटिसिपेटरी बात है। तो यहाँ पे सर्वेंट की गलती है और सर्वेंट की गलती है तो वाइकेरियसली मिस्टर हारवुड की भी गलती है। तो ये दोनों केसेस से आपको थोड़ा बहुत आइडिया हो गया होगा कि क्या रिमोट होता है और क्या रिमोट नहीं होता। लेकिन फिर भी अपन दो टेस्ट हैं वो देख लेते हैं to determine remoteness. Test number one है test of reasonable foresight. जैसा कि मैंने बताया, अगर एक नॉर्मल आदमी नॉर्मल सर्कमस्टेंसेज में रीजनेबली सोच सकता है कि हाँ भाई ये नुकसान हो सकता है, तो उस नुकसान की उसको भरपाई करनी पड़ेगी अगर वो कुछ रॉन्गफुल एक्ट करता है तो। दूसरा टेस्ट है test of directness. Test of directness बोलता है कि रीजनेबल या non reasonable, I don't care, I don't give a F, कि मुझे फ़र्क नहीं पड़ता रीजनेबल है कि नॉन रीजनेबल है। अगर आपने कुछ एक्ट करा, आपने ए एक्ट करा और उससे बी एक्ट हुआ, उसकी वजह से सी एक्ट हुआ, उसकी वजह से डी एक्ट हुआ और फाइनली जेड एक्ट हुआ, तो जेड एक्ट के लिए आप लायबल हो गए, क्योंकि अल्टीमेटली जेड एक्ट इसीलिए हुआ क्योंकि आपने बी एक्ट करा और वो पूरी चेन में जाके जेड हुआ। तो इसको इससे समझो कि ये Re Polemis and Furness Withy and company limited का एक केस था। इस केस में ये सबसे ज़्यादा फुटेज में आया। इस केस में क्या हुआ था, जो डिफेंडेंट के एम्प्लॉय थे वो कार्गो लोड कर रहे थे शिप के अंदर और एक प्लैंक गिरा दिया गलती से, ठीक है, ज़मीन पे, शिप पे कार्गो लोड करते हुए। अब वो प्लैंक गिरा और वो प्लैंक गिरने की वजह से थोड़ा सी स्पार्किंग हुई जब वो गिरा ज़मीन पे, और उस स्पार्किंग से कोई पेट्रोल वेपर था वो पड़ा था होल्ड के अंदर और उसमें आग लग गई, एक्सप्लोजन हो गया और पूरा शिप फट गया और पूरा लॉस ही लॉस हो गया। इधर कोर्ट ने बोला कि देखो गाइज, आप फोर्स ही नहीं कर सकते थे, समझ गए, आप नहीं फोर्स ही कर सकते थे कि एक प्लैंक गिराने से पूरा शिप उड़ जाएगा, लेकिन आप ये तो फोर्स ही कर सकते थे कि प्लैंक गिराने से कुछ डैमेज हो जाएगा। प्लैंक गिराना गलत बात है, प्लैंक गिराना नेग्लिजेंट एक्ट है। तो कोर्ट ने बोला कि अगर ये चीज़ें फुलफिल हो रही है ना, कि अगर डिफेंडेंट को पता है कि कुछ डैमेज हो सकता है, ठीक है, कुछ भी डैमेज, लेकिन डैमेज, और उसका जो कंडक्ट है वो रॉन्गफुल है, नेग्लिजेंट है या रैश है या जो भी है, तो उसको damages देने पड़ेंगे। वो सारी एक्ट के जो उसकी एक्ट के डायरेक्ट कॉन्सिक्वेंसेज हैं, वही एबीसीडी वाला लॉजिक, भले जेड तक पहुंच जाए, अगर डायरेक्ट कॉन्सिक्वेंस है तो आपको देना पड़ेगा। अब एक बात ध्यान रखना कि Re Polemis case में test of directness बना नहीं था, ये बना था Smith versus London and South Western Railway company में। अब इस केस में क्या हुआ था कि ट्रेन की कंपनी थी और ट्रेन की कंपनी ने नेग्लिजेंटली काफ़ी ज़्यादा मतलब इकट्ठे हो गए थे ट्रिमिंग्स वगैरह और घास वास के टुकड़े और मतलब बहुत सारा कचरा ट्रैक के दोनों तरफ एकदम ड्राई वेदर में गर्मी के अंदर। तो ट्रेन से जो स्पार्क्स निकलते हैं उस स्पार्क्स की वजह से उसमें लग गई आग, ठीक है, जो हीप ऑफ जो उन्होंने छोड़ दिया था घास वगैरह और कचरा छोड़ दिया था ट्रैक पे, तो उसकी वजह से जो आग लगी उसमें वो हवा से उड़ के गई और दूर प्लेंटिफ का जो कॉटेज था ना उसमें आग लग गई। तो कोर्ट ने बोला कि देखो डिफेंडेंट यहाँ पे फोर्स ही तो नहीं कर सकते कि ऐसे उन ट्रिमिंग्स में आग लग जाएगी और उसके बाद वो आग उड़ के कॉटेज तक पहुँच जाएगी और वहाँ पे उसका कॉटेज जल जाएगा, लेकिन क्योंकि वो एक डायरेक्ट कॉन्सिक्वेंस है तो test of directness यहाँ पे कोर्ट ने बनाया और अप्लाई करा और स्मिथ वर्सेस लंदन and South Western Railway Company में London and South Western Railway Company को लायबल घोषित करा। अब अगर आप सेंसिबल आदमी हो ना तो आपके अंदर ही अंदर एक कीड़ा हो रहा होगा कि, कि यार ये तो गलत बात है, test of directness गलत बात है, और गलत बात ही है यार, मतलब आपने कुछ कर दिया और आप मतलब उससे कुछ का कुछ ही निकल जाए, क्योंकि बटरफ्लाई इफेक्ट बोलते हैं ना कि एक बटरफ्लाई एक, एक जगह एक बार अपना फ्लैप करती है विंग्स और कहीं पे टॉर्नेडो आ जाता है, तो कॉन्सिक्वेंस तो छोटी से छोटी एक्ट का भी कुछ भी हो सकता है। तो ये तो अनफेयर है कि आप एक्सपेक्ट करो कि हर आदमी अपनी एक्ट के अनफोर्सिएबल कॉन्सिक्वेंसेस के लिए भी लायबल हो। तो कोर्ट को भी यही लगा, कोर्ट को बाद में लगा कि test of reasonable foresight जो Re Polemis केस में रिजेक्ट कर दिया गया था एक्चुअली वही सही केस है। मतलब test of reasonable foresight ही ज़्यादा सही रूल है, जो आप रीजनेबली फोर्स ही कर सकते हो उसी का आपको डैमेज देना चाहिए, उसी की लाइबिलिटी होनी चाहिए। ये डिसाइड हुआ वापस Overseas Tankship Limited versus Moats Dock and Engineering Company Limited में। इस केस ने Re Polemis को रिजेक्ट कर दिया और इस केस को फेमसली बोला जाता है Wagon Mound Case. तो Wagon Mound Case में test of reasonable foresight को वापस मेन इंपॉर्टेंस दे दी गई और test of directness को रिजेक्ट कर दिया गया, Re Polemis को रिजेक्ट कर दिया गया। अब इस केस में क्या हुआ था कि एक क्रू था शिप कंपनी का, वो शिप में से ऑयल लीक हो रहा था और उनको पता नहीं था, उन्होंने लीक होने दिया, वो पानी में लीक हो गया। अब वो ऑयल बहता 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 एक दूसरी जगह चला गया और दूसरी जगह जहाँ वो गया वहाँ पे दूसरे शिप रिपेयर हो रहे थे, ठीक है। तो जो रिपेयर हो रहे थे तो वेल्डिंग वेल्डिंग हो रही थी, तो जो वेल्डिंग से जो स्पार्क्स वार्क्स निकलते हैं उससे आग लग गई उस ऑयल की वजह से जो बह के इतनी दूर आ गया था और पूरा सब वहाँ डिस्ट्रॉय हो गया। तो अब कोर्ट ने यहाँ बोला कि देखो ये रीजनेबली फोर्सेबल नहीं है कि आप ऑयल पानी में डाल रहे हो तो वो ऑयल बह के चला जाएगा, इतनी दूर चला जाएगा और वहाँ पे जाके जहाँ शिप ठीक हो रहे हैं वहाँ पे पूरी आग वाग लग जाएगी, तो ये रीजनेबली फोर्सेबल नहीं है, तो इनको लाइबल नहीं किया गया। तो बेसिकली वही रीजनेबल फोरसाइट का रूल वापस एनफोर्स किया गया। तो गाइज ये हो गया Remoteness of damages का वीडियो कंप्लीट। अगर आपको टॉर्ट की प्लेलिस्ट देखनी है तो यहाँ पे आ जाएगी, और वीडियो अच्छा लगा तो अच्छा ही लगा, इतनी एंड तक देख रहे हो तो सीधा सीधा जो लिखा है स्क्रीन पे सब कर दो, ये भी हो जाना चाहिए और ये भी हो जाना चाहिए, और ये भी अगर भाई को भाई मानते हो तो ये भी कर देना। चलो मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय बाय, सी या।